हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक ज़रूरी विषय पर। दरअसल ये आइडिया अचानक से जब मैं एक दोस्त के साथ बातें कर रहा था तभी आया। तभी मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक मैं वीडियो बनाऊं और अपनी बात रखूं। दोस्तों, बिहार बोर्ड का जो सिलेबस है दसवीं तक यानी मैट्रिक तक, वह मुझे ऐसा लगता है कि बड़ा कठिन है। खासकर math की बात की जाए तो गणित। हम सब जो बिहारी भाई और बहनें हैं वो कम से कम आठ दस लोगों को तो ऐसे जानते होंगे जो हर साल केवल math में फेल करते हैं। मेरे खुद के घर में और मैं कई सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जो बहुत ही मुश्किल से मैट्रिक पास किए हैं जस्ट because of math, गणित। तो आखिर इस गणित को इतना डिफ़िकल्ट क्यों बनाया गया है, इसके सिलेबस को इतना कठिन क्यों बनाया गया है कि ज़्यादातर स्टूडेंट, मैं ये नहीं कहूँगा कि सभी पास नहीं हो पाते हैं या सभी math में अच्छे नहीं हैं, पर अगर आप एवरेज एक फिगर निकालें तो आप पाएंगे, मैं अपने अनुभव से भी कहता हूँ कि हर साल मैं देखता हूँ कि बहुत सारे बच्चे और बच्चियाँ फेल कर जाती हैं और उनका मनोबल वहीं से गिर जाता है। तो सिलेबस को आपने ऐसा इतना कठिन बनाया ही क्यों है कि बच्चा पास ही ना कर पाए। बैठकर जो सो कॉल्ड बुद्धिजीवी हैं, जो ये सिलेबस बनाते हैं, उनको विचार करना चाहिए। क्यों मुझे, मेरे मन में एक सवाल होता है कि क्लास टेंथ तक जब बच्चा तेरह चौदह साल का होता है, उस वक्त अभी उसने डिसाइड भी नहीं किया है कि उसको किस फील्ड में जाना है, उसको मैथमेटिशियन बनना है, उसको इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, या फिर रेलवे की तैयारी करनी है, बैंकिंग की तैयारी करनी है। तो आपने एक सिलेबस को ही इतना टफ बना दिया है। ज्योमेट्री हुआ, मेंसुरेशन हुआ, मैंने math में बहुत सारी चीज़ें हैं जो पढ़े लिखे लोग हैं वो जानते होंगे, समझते होंगे इस बात को। तो इतना टफ क्यों बनाना कि बच्चा फेल ही हो जाए, और ख़ासकर तब जब आप जानते हैं कि आपकी स्कूलिंग सिस्टम कैसा है। मैं बिहार बोर्ड की बात कर रहा हूँ, सीबीएसई की नहीं बात कर रहा हूँ। सीबीएसई स्कूल में हो सकता है अच्छी पढ़ाई हो रहा हो, मैं सीबीएसई स्कूल में पढ़ा नहीं हूँ। ज़्यादातर जो बच्चे मिले हैं वो तेज़ तरार हैं और ज़्यादातर सीबीएसई कोर्स जो है वो प्राइवेट स्कूलों में है। तो प्राइवेट स्कूलों में जो गुणवत्ता होती है शिक्षा की वो बहुत हाई होता है और एजुकेशन भी अच्छा होता है। बच्चे भी तेज़ तरार होते हैं और वो ज़्यादातर बच्चे समृद्ध परिवार के होते हैं तो उनको ट्यूशन भी मिल जाता है। लेकिन बिहार की जो सरकारी स्कूलें हैं उन स्कूलों के जो बच्चे होते हैं ज़्यादातर वो गरीब घर से बिलोंग करते हैं, मिडिल और लोअर मिडिल क्लास के होते हैं। उनके माँ बाप के पास इतना पैसा नहीं होता है कि अलग से ट्यूशन पढ़ाएं। और जो math के टीचर होते हैं स्कूल के अंदर, मैं I would not question their talent but I must say कि वो math को उस सरलतम तरीके से समझा नहीं पाते हैं या बच्चे समझ नहीं पाते हैं कि जिससे कि वो एग्ज़ाम में आसानी से पास हो सके। तो अगर जब आपको मालूम है कि आपके जो स्कूल की शिक्षा की गुणवत्ता कैसी है तो एग्ज़ाम भी उसी लेवल पे होनी चाहिए ना। अगर एक बच्चे को मैंने पूरे साल प्रैक्टिस करवाया सौ मीटर रनिंग के लिए और मैं उसको कहूँ कि तुम चार सौ मीटर रनिंग करो, फिर वो कैसे करेगा? निश्चित रूप से वो गिरेगा। तो पहले तो बिहार सरकार को चाहिए कि अपनी स्कूल की शिक्षा प्रणाली में सुधार लाए, टीचर्स को रिस्पॉन्सिबल बनाए, क्वालिटी मैपिंग हो, क्वालिटी चेकिंग हो कि पढ़ाई हो रही है कि नहीं हो रही है, हो रही है तो कितनी हो रही है, बच्चों को कितना समझ में आ रहा है, आखिर बच्चे जो इतने बड़ बड़े संख्या में फेल होते हैं क्यों हो रहे हैं। लेकिन ऐसा करेंगे नहीं क्योंकि सरकारों का फोकस कभी भी एजुकेशन में सुधार लाने को रहा ही नहीं। क्या जब लालू राज था तब भी और आज जब नीतीश राज है तब भी। आ, किसी को अगर मेरे बात से ऐतराज़ हो तो खुद बिहार के सरकारी स्कूल में जाकर देख लें कि क्या दशा है। आ, मैं कदापि केवल पर्टिकुलर पटना की बात नहीं कर रहा, जब आप रिमोट क्षेत्र में जाइए पता कीजिए, क्योंकि बिहार का मतलब या भारत का मतलब केवल शहरी आबादी नहीं है। आप ग्रामीण क्षेत्रों में जाइए, रिमोट क्षेत्रों में जाइए तो you will find कि जो पूरा सिस्टम कैसे क्रिपलिंग कर रहा है। और गाहे बगाहे वीडियोज़ आते रहते हैं जिसमें आप देखते होंगे कि टीचर्स की हालत क्या है, उनको खुद कुछ नहीं आता तो बच्चों को भगवान जाने क्या पढ़ा रहे होंगे। बस मैं चिंता इस बात को लेकर मुझे है कि मैट्रिक जो है वो it's a big turning point of one's career. बहुत बच्चे बहुत उत्साह से तैयारी करते हैं, लेकिन बेचारे उनकी बैकग्राउंड ऐसा होता है, उनको कोई समझाने वाला नहीं होता है, या फिर जैसा कि मैंने कहा कि स्कूल की गुणवत्ता उस लेवल की होती नहीं है कि बच्चे गणित को समझ पाएँ, गणित के फार्मूलाज को समझ पाएँ। तो मुझे लगता है कुछ थोड़ा टोन डाउन करना चाहिए सिलेबस को, थोड़ा उस काबिल बनाना चाहिए कि बच्चे पास हों। अब लोग तर्क तो ये देंगे कि अगर सिलेबस को मेलो डाउन किया जाए, अगर सिलेबस को थोड़ा सरल कर दिया जाए तो बच्चा आगे जाकर कंपटीशन की तैयारी कैसे करेगा, आगे की दुनिया तो इतना आसान नहीं होगा। लेकिन आगे की दुनिया तो आप बाद में सोचेंगे ना, जब मैट्रिक कम से कम बच्चा पास हो, खासकर लड़कियों के रिगार्डिंग। बिहार में उन लड़कियों की शादी होने में कितनी कठिनाई होती है जो मैट्रिक नहीं पास कर पाते हैं, तीन तीन चार चार बार एग्ज़ाम देते हैं। फिर लोग और भी तरीके इस्तेमाल करते हैं जो कि उचित नहीं माना जाता है पास होने के लिए। ये ज़मीनी हकीकत है। आप जाकर कभी ऑफ द कैमरा जाके बातें कीजिए जो इंस्टीट्यूशन चलाते हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूट, वो पैसे की मांग करते हैं और किस तरह से। मैं इसके अंदर नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि प्रैक्टिकल ट्रूथ है, कुछ चीज़ें होती है लेकिन उस पर बातें करना उचित नहीं होता है, आप लीगल प्रॉब्लम में भी पड़ सकते हैं। लेकिन बस मैं इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा यही है कि मेरी आवाज़ अथॉरिटी तक पहुँचे, थोड़ा सा वो दया दिखाएं, क्योंकि जो प्रोफेसर या जो टीचर सिलेबस बनाते हैं उनका आई थिंक उनका जो पर्सपेक्टिव होता है ना, खुद का जो बैकग्राउंड होता है वो ज़्यादा उनके काम को इन्फ्लुएंस्ड करता है। उनको लगता है क्योंकि उनके बच्चे पढ़ने में अच्छे हैं या वो जो पैरामीटर बनाते हैं वो केवल अच्छे बच्चों को दिमाग, अच्छे जब मैं कह रहा हूँ तो पढ़ने में जो तेज़ हैं, जो तेज़ तरार बच्चे हैं उनको दिमाग में रखकर बनाते हैं, ताकि वे मैट्रिक खासकर math के संदर्भ में कि डिफ़िकल्ट मैथ्स वगैरह सॉल्यूशन हल करके math का फार्मूलाज वगैरह तैयार करके वो आगे की तैयारी करे, आगे नौकरी में जाए। लेकिन सच्चाई तो यही है कि ज़्यादातर बच्चे मैट्रिक पास करने के बाद यही सोचते हैं कि कहीं भी नौकरी लग जाए, ग्रुप डी की भी नौकरी क्यों न लग जाए, प्यून तक की नौकरी क्यों न लग जाए। अब बताइए कि हाई लेवल का नब्बे प्रतिशत पंचानवे प्रतिशत लाने वाला math में लाने वाला बच्चा यह ला के क्या ही कर लेगा, बताइए, या कितने बच्चे ला पाते हैं। मैं तो अपने जब से होश संभाला हूँ तो मैंने देखा है कि बहुत कम बच्चे सत्तर से अस्सी प्रतिशत अंक लाते हैं। मैं खुद पैंसठ या पैंसठ साठ के बीच में मेरे मार्क्स आए थे math में। I was not a weak student but I understand the pain of a weak students. तभी मैं बस सरकार से सरकार से दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप math को थोड़ा सरल कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चियाँ पढ़ पाएँ, उनका मनोबल भी बढ़ेगा। अगर वो math में पास हो जाए, मैट्रिक पास करें तो कॉलेज लेवल की तैयारी कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं जीवन में। लेकिन अब मैट्रिक ही फेल हो जाते हैं तो हम हमें और आपको मालूम है कि बिहार का परिवेश, समाज कैसा है। माँ बाप लड़कियों को बहुत कम आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो मैट्रिक फेल हो जाने के बाद पढ़ाई छूट जाती है, स्कूल जाना छूट जाता है और माँ बाप भी उतना लड़ खासकर लड़कियों को उतना पुश नहीं करते हैं। तो मेरा हाथ जोड़ से जोड़ कर निवेदन है कि लड़कियों के बारे में खासकर सोचें आप, कि थोड़ा सिलेबस को सरल बनाइए, क्योंकि आप उतनी शिक्षा आप दे नहीं पा रहे हैं जितनी शिक्षा का आप टेस्ट लेते हैं। तो आप रिव्यू कीजिए अपने स्ट्रैटेजी को, क्योंकि मुझे तो ऐसा लगता है कि इसमें कहीं ना कहीं साजिश है। क्या क्या साजिश के तहत एक खास वर्ग नहीं चाहता है कि गरीब के बच्चे या बच्चियां आगे बढ़ें, क्योंकि जब जो डर्टी माइंड होते हैं उनकी थिंकिंग भी डर्टी होती है, उनकी उनका विजन भी डर्टी होता है। उनको लगता है कि बस आ, मेरे क्लास के लोग यानी मेरे वर्ग के लोग, मेरे वर्ग के लोगों के बच्चे ही आगे बढ़े, आगे जाकर नौकरी ले और जीवन में तरक्की करे, बड़े बड़े पोस्ट पर बैठे।
लेकिन जो जो गरीब लोग हैं, जो दलित लोग हैं, जिनके पाँव में चप्पल तक नहीं है, जो झोपड़ियों में रहते हैं उनके बच्चे, उनके बच्चों का क्या? मैट्रिक फेल करने के बाद वो बेचारा पढ़ाई छोड़कर कुछ बिजनेस में या किसी तरह के प्राइवेट जॉब में लग जाते हैं। तो उनके बारे में भी सोचिए, क्योंकि जब when it comes to education तो इक्वली सबके लिए होना चाहिए। जो जो जंपिंग कहते हैं ना, रेस में जो जंप लगाते हैं तो एक पैरामीटर होता है, वो सबके लिए बराबर होता है। लेकिन आपने जो पैरामीटर को इतना ऊंचा कर रखा है कि गरीब के बच्चे कैसे पार करेंगे, तो इस संदर्भ में ज़रूर सोचिए और गणित को सरल बनाइए ताकि बच्चे अपना भविष्य बना सके बना सके। तेरह चौदह साल की उम्र में ही अगर मनोबल गिर जाए तो आप ही सोचिए बच्चे बच्चियां आगे का प्लान क्या करेंगे। तो मैट्रिक ज़्यादातर बच्चे फेल ना हो, इस पर विचार करना चाहिए और रिव्यू ज़रूर करना चाहिए कि आखिर math में ही क्यों ज़्यादातर बच्चे फेल हो रहे हैं। आखिर math की किताब में ऐसा क्या जादुई समस्याएं हैं जिनका हल नहीं हो पा रहा है। तो क्वालिटी एजुकेशन दीजिए, उसके बाद टेस्ट लीजिए। जब आप क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे पा रहे हैं तो सिलेबस को सरल कीजिए ताकि बच्चा बिना ट्यूशन के भी पढ़ाई करके मैट्रिक पास कर सके। अभी के लिए इतना ही दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ताकि बातें जो अच्छी बातें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादातर लोगों तक पहुँचे। Thank you so much, thank you.